गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं doctor Suresh Chand Joshi, department of zoology, आप सभी का वेलकम करते हैं। जैसे हमने पिछला वीडियो देखा, फर्स्ट वीडियो लेक्चर फर्स्ट में, कि हम एनिमल फिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं। यहाँ पर इस पूरे सीरीज में हम इस एनिमल फिजियोलॉजी का नोट्स बनाते हुए चल रहे हैं। लेक्चर फर्स्ट में आपने फूड न्यूट्रिशन चैप्टर से हम स्टार्ट करें तो उसमें फूड को आपने पढ़ा। मैं आपको थोड़ा सा लेक्चर फर्स्ट का केवल ये वीडियो शो करा रहा हूँ कि इसमें हमने क्या पढ़ा था। जिन बच्चों ने वो नहीं देखा होगा वो उसको देखेंगे। केवल ये जो स्लाइड है इसमें आपको रिव्यू मिल रहा है उसका कि इसमें केवल देखो फूड, हमने वहाँ डेफिनेशन ऑफ फूड पढ़ा। सेकंड टॉपिक उसमें उसका हेडिंग, सेकंड हेडिंग आया animal needs for three major purpose of food, क्या कि किस लिए वो यूज कर रहा है। और उसके बाद हमने पढ़ा था कि components of an adequate diet. बच्चों देखो इस तरीके से हमने major component and minor component ये हमने कल जो हमारी फर्स्ट वीडियो थी उसमें पढ़ लिया था। अब हम आगे बढ़ेंगे आज। अकॉर्डिंग टू सिलेबस अगर हम जाते हैं तो आपकी जो सिलेबस है उसमें दिया हुआ है इंट्रासेलुलर एंड एक्स्ट्रासेलुलर डाइजेशन। पहले न्यूट्रिशन है, न्यूट्रिशन में फूड है, वो टॉपिक कंप्लीट हो गया। सेकंड है अब intracellular and extracellular digestion. तो इसको हम पढ़ते हैं पूरा। तो एट फर्स्ट आपके पास आएगा डाइजेशन। अब ये डाइजेशन क्या चीज़ है, व्हाट इज डाइजेशन? देखो डाइजेशन एक स्टेप वाइज प्रोसेस है जिसमें जो हम फूड ले रहे हैं, जो हमने पहला पहले उसमें हमने क्लियर कर लिया पहले लेक्चर में कि हमने फूड, वो फूड को हम ले रहे हैं, उस फूड का स्टेप वाइज ब्रेकडाउन होना। जैसे इस स्लाइड में आप हमने लिखा है देखो, step wise chemically breakdown of complex food, यानी कि जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है हमारे पास, जो हमने फूड के हमने कंपोनेंट पढ़े थे, वो कंपोनेंट वो कंपोनेंट की हम बात करें तो step wise chemical chemically breakdown of complex food material into simplest molecules. कहने का मतलब है जो सिक्स कंपोनेंट जैसे carbohydrate, protein, fat, vitamins, minerals, water, तो जो हमारे पास मेजर कंपोनेंट है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, ये हम फूड में जब लेंगे तो उनको हम कॉम्प्लेक्स फॉर्म में लेंगे, जैसे पॉलीसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड के फॉर्म में लेंगे। और पॉलीसेकेराइड का स्टेप वाइज ब्रेकडाउन होना किस किसमें, सिंपलेस्ट मॉलिक्यूल में, सिंपलेस्ट मॉलिक्यूल में उसका ब्रेकडाउन हो जाना। और वो ब्रेकडाउन क्यों हो रहा है? क्योंकि ये सुटेबल होता है हमारी बॉडी में एब्जॉर्प्शन एंड एसिमिलेशन करने के लिए। तो इस प्रोसेस को हम डाइजेशन कहते हैं। यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि digestion is a step wise chemically breakdown of complex food compound. जैसे प्रोटीन की हम बात करते हैं, प्रोटीन भी एक कॉम्प्लेक्स फूड न्यूट्रिएंट है, उसमें ब्रेकडाउन होगा, then amino acid में कन्वर्ट होगा, तो अमाइनो एसिड हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब हो सकता है। ये हम बता रहे हैं कि डाइजेशन, डाइजेशन का मतलब कि जो हमारा कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल है उसको सिंपलेस्ट फूड मटेरियल में ब्रेक डाउन कर देना। Because the bigger component, यानी कि जो बड़ा, जो हमारे पास जैसे पॉलीसेकेराइड है उसका डाइसेकेराइड में कन्वर्ट होना, then monosaccharide, और मोनोसेकेराइड जो होता है वो हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाता है। तो क्या कह रहा है कि बिगर कंपोनेंट यानी बड़ा जो कंपोनेंट है फूड मॉलिक्यूल का, वो क्या होता है कि बिना, वो डायरेक्टली डिफ्यूजेबल नहीं होता, वो यूटिलाइज नहीं हो सकता उसका हमारी बॉडी में। हमारी बॉडी में उसका यूटिलाइज करने के लिए उसका ब्रेकडाउन होना बहुत ज़रूरी है। जो हम, जो ब्रेकडाउन होगा, जब वो मोनो फॉर्म में आएगा, जब उसका प्राइमरी फॉर्म में आएगा, तब वो हमारी बॉडी में क्या हो जाएगा, एब्जॉर्ब हो जाएगा और हमें एनर्जी देगा। क्लियर हो गया? इसको आप आराम से लिख सकते हैं और नोट्स बनाना यहाँ से आपका कंटिन्यू रहेगा, नोट्स बना सकते हैं। Then अब बात करते हैं how many kinds of digestion. ये आपके सिलेबस में इंक्लूड है कि डाइजेशन, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि टोटल जो हमारे पास एनिमल हैं उन सब एनिमल में डाइजेशन कितने टाइप का होगा। डाइजेशन जो होगा वो दो तरीके का होगा, number one intracellular digestion and number second extracellular digestion. Intracellular digestion का मतलब यह है कि सेल के ही अंदर, एक सिंगुलर सेल के अंदर जो डाइजेशन होगा उसको हम बोलेंगे इंट्रासेलुलर डाइजेशन। और एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन का मतलब यह है कि हम, अ, सेल के बाहर सिंगल सेल के अंदर नहीं होगा डाइजेशन, सेल के बाहर, यानी कि ऑर्गन लेवल जब डेवलप्ड हो जाएगा, ऐसे एनिमल जिनमें ऑर्गन लेवल डेवलप्ड होते हैं, ऑर्गन डेवलप हो जाते हैं, वहाँ पर जो डाइजेशन होगा उसको हम बोलेंगे एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। मेरे हिसाब से ये दोनों आप क्लियर हो गए हो कि intracellular digestion and extra cellular. अब हम पढ़ेंगे at first parts intracellular digestion. आप जो आपके स्लाइड में शो हो रहा है आप उसको राइट लिख सकते हैं कि इंट्रासेलुलर डाइजेशन क्या है। देखो मैं बता रहा हूँ आपको, when digestion take place inside the cells, क्या कह रहा है कि अगर हमारा डाइजेशन जो फूड है, जो मैंने आपको कल पिछली वाली स्लाइड में बताया हुआ है, उस फूड का डाइजेशन अगर एक सेल के अंदर होता है, it's carried out of food vacuoles within the organism. कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर कोई भी हमारे पास जो फूड कंपोनेंट है, फूड में जो न्यूट्रिएंट है, उसका डाइजेशन एक सेल के ही अंदर कंप्लीट हो जाएगा, उसी के अंदर डाइजेशन हो जाएगा, उसका एब्जॉर्प्शन हो जाएगा, वहाँ से वेस्ट मटेरियल को उसी सेल से बाहर की ओर रिप्लेस कर दिया जाएगा। तो इस प्रोसेस को हम बोलेंगे इंट्रासेलुलर डाइजेशन। अब इंट्रासेलुलर डाइजेशन की जो होता है बच्चों, देखो हमारे पास आपने इससे पहले देख लिया है, आपने इससे पहले पढ़ लिया है, आपने वर्टिब्रेट भी पढ़े हैं और नॉन वर्टिब्रेट भी पढ़े हैं, तो आप प्रोटोजोअन से लेकर कॉर्डेट तक आप पढ़ते हुए आ गए हैं, नॉन कॉर्डेटा, कॉर्डेटा आपने पढ़ लिया है। अगर नहीं पढ़ा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसमें वो बता दूंगा आपको, वो भी बताऊंगा अदर वीडियो में। तो, तो हमारे पास कुछ एनिमल वर्टिब्रेट्स हैं, कुछ एनिमल इनवर्टिब्रेट्स हैं। तो हम डाइजेशन की बात कर रहे हैं ऑल ऑफ एनिमल की। तो ऑल ऑफ एनिमल में जो इंट्रासेलुलर डाइजेशन होता है वो जो हमारे पास प्रिमिटिव प्राइमरी एनिमल हैं, जो पहले के एनिमल हैं, जैसे हम यहाँ पर देखो आपको शो हो रहा है प्रोटोजोआ, पॉरीफेरा, सिलेंटेटा और कुछ पैरासिटिक हेलमिन्थीज जो हमारे हैं, यानी कि सब इनवर्टिब्रेट में आ रहा है, ठीक है। इनवर्टिब्रेट जितने भी नॉन कॉर्डेट जो हम पढ़ते हैं वो वो हैं, उनमें भी सब नहीं है, सब नहीं आएंगे। इंट्रासेलुलर डाइजेशन कुछ नॉन कॉर्डेट में, सभी नॉन कॉर्डेट हैं जो प्राइमरी नॉन कॉर्डेट हैं। जैसे आपको प्रोटोजोअन से एग्जैक्ट समझ में आएगा। प्रोटोजोअन जो है हमारे वो क्या है, देखो ये जैसे पैरामीशियम है, पैरामीशियम यहाँ पर आपको दिख रहा है, देखो पैरामीशियम है, ये एक सेल है जो आपको ये पैरामीशियम आपने देखा स्लीपर लाइक स्ट्रक्चर होता है इस एनिमल का। तो ये अपने आप में एक सेल है, आपको दिख रहा है इसका food vacuole forming around each cell लिखा हुआ है, देखो हमने। तो ये जो फूड वैक्यूल है यहाँ पर अगर फूड जाता है, ये पूरा ही जो आपको पूरा फिगर दिख रहा है ये पूरा एक सेल है। अगर भोजन इस सेल के अंदर गया, फूड मटेरियल इसके अंदर गया और वो पॉलीफॉर्म में है या डाई फॉर्म में है या टेट्रा में, जिसमें भी है, वो यहाँ पर जाने के बाद जो आपको एरो के अकॉर्डिंग हमने देखो ये प्रोसेस दिखाई है कि फिर वो एसिडिक फॉर्म में आएगा, फिर एल्कलाइन होगा, देन उसके बाद उसमें से जो उसका डाइजेशन हो जाएगा। डाइजेशन होने पर यहाँ पर जो वेस्ट मटेरियल है वो इससे बाहर आ जाएगा और जो भी हमारे पास ये न्यूट्रिएंट हैं, जो यूजफुल मटेरियल है, वो उसकी बॉडी उसको एब्जॉर्ब कर लेगी। ये पैरामीशियम है, ऐसा ही अमीबा में भी होगा, यूग्लीना में होगा। ये जो प्रिमिटिव, ये जो यूनिसेलुलर एनिमल हैं वो क्या करेंगे, इंट्रासेलुलर डाइजेशन को शो कर रहे हैं। तो इंट्रासेलुलर डाइजेशन हमारे पास lower animal like protozoan, Porifera, ये सब शो करते हैं। इसको हम बोलते हैं क्या, इंट्रासेलुलर डाइजेशन। तो बच्चों देखो यहाँ पर इंट्रासेलुलर डाइजेशन हमने कंप्लीट पढ़ा। डाइजेशन के दो पार्ट्स पढ़े हमने, एक इंट्रासेलुलर एक एक्स्ट्रा सेलुलर। देखो इंट्रासेलुलर के आपके नोट्स बनेंगे, इसको आप अच्छी तरीके से एक सिस्टमेटिक लिखते जाओ पूरा लास्ट तक जब इसमें होते रहेगा तो कंप्लीट सिलेबस हो जाएगा। आपको इस नोट्स के अलावा दूसरे नोट्स की या बुक्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, कंप्लीट हो जाएगा आपका यहाँ पर कोर्स। और यहाँ फिजियोलॉजी लगभग पूरी मिलेगी, पूरी ही मिल जाएगी बिल्कुल। आपको कोई एग्ज़ाम जब आप दोगे तो सारे क्वेश्चन इसी में से आपको मिलेंगे। आपको अगर कोई क्वेश्चन पूछना होगा तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में लिखना कि ये ये क्वेश्चन हमारे हैं, तो मैं उसकी एक वीडियो और बनाऊंगा लास्ट में। सब बच्चों को, जिसके बच्चे की भी जो प्रॉब्लम होगी उसको मैं उसमें सॉल्व करूँगा। तो ये तो हमारा आज का वीडियो हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट जो इसके बाद आएगा डाइजेशन पार्ट नेक्स्ट, उसमें एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन हम पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, okay, thank you, thank you बच्चों।